नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Ranchi me BJP के प्रदर्शन पर पुलिस का लाठीचार्ज। भाजपा के सचिवालय घेराव कार्यक्रम के दौरान पुलिस ने भाजपा कार्यकर्ताओं के द्वारा बैरिकेडिंग तोड़ने के बाद जमकर लाठीचार्ज किया। इस दौरान कई भाजपा नेता और कार्यकर्ता घायल हो गए। वहीं पुलिस की तरफ से एक प्रशिक्षु आईपीएस सहित कई महिला और पुरुष पुलिसकर्मी भी घायल हुए। उग्र प्रदर्शन कर रहे कई भाजपा कार्यकर्ताओं और नेताओं को पुलिस ने हिरासत में भी ले लिया है। बता दें, सचिवालय का घेराव करने के लिए जाने के दौरान सैकड़ों भाजपा के कार्यकर्ता जबरदस्ती पुलिस का सुरक्षा घेरा तोड़ सचिवालय की तरफ जाने का प्रयास करने लगे। इसी दौरान जब पुलिस में भाजपा कार्यकर्ताओं को रोका तो उन्होंने पुलिस पर पानी के बोतल और पत्थर फेंकने लगे। पुलिस ने पहले भीड़ को रोकने के लिए जमकर वाटर कैनन का प्रयोग किया, लेकिन इसके बावजूद जब भाजपा कार्यकर्ता नहीं माने तब उन पर आंसू गैस के गोले दागे गए। Ranchi में लाठीचार्ज के साथ छोड़े गए आंसू गैस। Hemant सोरेन सरकार के खिलाफ Jharkhand सचिवालय का घेराव करने के लिए निकले भाजपा कार्यकर्ताओं पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया है। भाजपा कार्यकर्ताओं को रोकने के लिए आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए, साथ ही वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया गया। मालूम हो कि Jharkhand में नियोजन नीति और भ्रष्टाचार को लेकर भाजपा लगातार राज्य सरकार पर हमलावर है। मंगलवार को हजारों की संख्या में भाजपा के सभी आला नेता और कार्यकर्ता Ranchi के प्रोजेक्ट बिल्डिंग स्थित Jharkhand सचिवालय का घेराव करने पहुंचे। इससे पहले धुरवा स्थित प्रभात तारा मैदान में कार्यकर्ताओं का महाजुटान हुआ। घेराव को लेकर पुलिस पहले से ही अलर्ट मोड पर थी। जैसे ही प्रशासन को सूचना मिली कि बीजेपी के कार्यकर्ता सचिवालय पहुंचने वाले हैं, पुलिस ने सचिवालय के पास बैरिकेडिंग कर दी है। Hemant के खिलाफ बीजेपी का हल्ला बोल। भाजपा कार्यकर्ता आज Ranchi के प्रोजेक्ट बिल्डिंग स्थित सचिवालय का घेराव करने पहुंच गए हैं। इसको लेकर धुरवा स्थित प्रभात तारा मैदान में कार्यकर्ताओं का जुटान हुआ। सचिवालय घेराव को लेकर पार्टी ने करीब तीन लाख कार्यकर्ताओं के जुटने की उम्मीद जताई है। इधर घेराव को लेकर पुलिस और प्रशासन की भी सुरक्षा के चाक चौबंद व्यवस्था है। प्रभात तारा मैदान में भारी संख्या में बीजेपी के कार्यकर्ता मौजूद हैं। बता दें कि बीजेपी कार्यकर्ता अपनी विभिन्न मांगों को लेकर यह घेराव करने पहुंचे हैं। भ्रष्टाचार और नियोजन नीति को लेकर प्रदर्शन किया गया। बता दें, प्रभात तारा मैदान में बीजेपी के कार्यकर्ता सहित कई आला नेता मौजूद हैं। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, पूर्व सीएम रघुवर दास, कोडरमा सांसद अन्नपूर्णा देवी, दीपक प्रकाश, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा सहित कई नेता मंत्रीगण उपस्थित हैं। Jharkhand मौसम गर्मी से राहत नहीं। Jharkhand में अगले तीन से चार दिनों में अधिकतम तापमान चार से पाँच डिग्री तक बढ़ सकता है। मौसम केंद्र के इस पूर्वानुमान के मुताबिक अभी गर्मी से राहत के कोई आसार नहीं है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी Ranchi का तापमान तीन चार दिनों के अंदर ही चालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। वहीं न्यूनतम तापमान भी पच्चीस डिग्री सेल्सियस जा सकता है। मालूम हो कि अभी राजधानी का अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास है, जबकि जमशेदपुर का अधिकतम तापमान अभी से ही 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच गया है।
बाबा मंदिर में सुबह शाम अर्घा से जलार्पण की व्यवस्था पर जोर। बाबा मंदिर प्रशासन सह डीसी मंजूनाथ भजंत्री सोमवार को बाबा मंदिर पहुंचे। उन्होंने कंट्रोल रूम समेत मंदिर की व्यवस्था का जायजा लिया। इसके बाद बाबा मंदिर के गर्भगृह में भी जाकर व्यवस्था व साफ सफाई का निरीक्षण कर मंदिर प्रशासन भवन पहुंचे। यहां समन्वय समिति व विभिन्न विभागों के अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में डीसी ने सभी को अभी से श्रावणी मेले के लिए तैयारी करने का निर्देश दिया है। बिजली विभाग के एसडीओ को मंदिर की बिजली व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए प्रस्ताव बनाने का निर्देश दिया। बैठक के बाद डीसी ने कहा कि श्रद्धालुओं की संख्या में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। कूपन लेकर पूजा करने वालों की संख्या में पाँच गुना बढ़ोतरी हुई है। ऐसे में श्रद्धालुओं को मिलने वाली सुविधा को और भी बेहतर करने के उद्देश्य से शीघ्र दर्शनम कूपन की राशि में वृद्धि के साथ विशेष दिनों में भी शीघ्र दर्शनम राशि को बढ़ाने से जुड़े विभिन्न बिंदुओं पर चर्चा की गई। आईपीएल मैच में सट्टेबाजी के चक्कर में बर्बाद हो रही युवा पीढ़ी। आईपीएल का सोलहवां सीजन शुरू हो गया है। मैच के शुरू होते ही शहरी क्षेत्र में सट्टेबाजों का गिरोह सक्रिय हो जाता है। सट्टेबाजों के चक्कर में युवा पीढ़ी सबसे ज़्यादा बर्बाद हो रही है। कई युवा सट्टा हारने के बाद फिर से उसकी रिकवरी करने के लिए कर्ज लेकर सट्टा लगा रहे हैं। एक तरफ जहां सट्टेबाजों के चक्कर में पड़कर युवा पीढ़ी बर्बाद हो रही है, वहीं दूसरी तरफ इस सिंडिकेट के सदस्य में हर दिन लाखों रुपए कमाया जा रहा है। सट्टे के इस खेल में कोई एक झटके में कंगाल हो जाता है तो कोई मालामाल भी हो रहा है। जमशेदपुर में 18 घंटे बाद इंटरनेट सेवा बहाल। जमशेदपुर में हुई हिंसा के कारण रविवार देर रात से बंद इंटरनेट सेवा करीब 18 घंटे बाद बहाल की गई। इन 18 घंटों में लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा। जानकारी के अनुसार शहर में बाजार को 180 से 200 करोड़ के नुकसान हुआ है। हिंसा और ना भड़के इसके लिए रविवार देर शाम जिला प्रशासन ने पूरे शहर की इंटरनेट सेवा को सुरक्षा की दृष्टि से बंद करा दिया था। रविवार शाम से सोमवार पूरे दिन शहर में तनावपूर्ण माहौल बना रहा। सोमवार शाम साढ़े छः बजे के बाद इंटरनेट सेवा बहाल की गई थी और 10 मिनट के बाद एक बार फिर से बंद करा दिया गया। हालांकि शाम के करीब सात बजे से इंटरनेट सेवा को सामान्य कर दिया गया। dumka के आदिवासी बालिका छात्रावास में लगी आग। dumka के फुल्लो झानो आदिवासी बालिका आवासीय छात्रावास में सोमवार दोपहर दो छोटे सिलेंडर के लीक होने की वजह से आग लग गई। राहत की बात यह रही कि सभी छात्राएं समय रहते छात्रावास से बाहर आ गई। पड़ोस में रहने वाले आदिवासी छात्राओं ने आकर आग पर काबू पाया। आग से दो छात्राएं का बिस्तर पूरी तरह जल गया है। छात्रों की सक्रियता के कारण एक बड़ा हादसा होने से टल गया। दरअसल छात्रावास के 20 कमरों में करीब डेढ़ सौ छात्राएं रहकर पढ़ाई करती हैं। एक कमरे में पांच छात्राएं रहती है और सभी अपने छोटे गैस सिलेंडर पर खाना बनाती है। एक हफ्ते पहले भी एक सिलेंडर में आग लग गई थी, लेकिन उस समय किसी तरह आग बुझा दी गई और उससे कोई खास नुकसान नहीं हुआ।
सीएम Hemant का बरहेट में कार्यक्रम। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन कुछ ही देर में बरहेट पहुंच जाएंगे। यहां वे सिद्धू कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगे। जयंती को लेकर भोगनाडीह पूरी तरह से सज चुका है। कई साल बाद जयंती समारोह में विशेष तैयारी दिख रही है। जगह जगह गेट का निर्माण कराया गया है। यहां पहुंचने पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन सिद्धू कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगे। वंशज परिवारों को भी वे सम्मानित करेंगे। बता दें, जिला प्रशासन की ओर से आयोजित कार्यक्रम में करोड़ों रुपए की योजनाओं का शिलान्यास एवं उद्घाटन भी करेंगे। परिसंपत्ति का भी वितरण करेंगे। इसके लिए मंच पूरी तरह से बनकर तैयार है। भोगनाडीह में भक्ति गीत बज रहे हैं। बाबा बैद्यनाथ धाम में क्यू कॉम्प्लेक्स निर्माण मामला। सांसद निशिकांत दुबे ने श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए विश्व प्रसिद्ध बाबा बैद्यनाथ धाम में बनने वाले क्यू कॉम्प्लेक्स निर्माण शीघ्र पूर्ण करने को लेकर Jharkhand हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की है। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की अदालत में जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। अदालत ने मामले की सुनवाई के उपरांत राज्य सरकार को जवाब पेश करने को कहा। मामले की अगली सुनवाई तेरह अप्रैल को तय की गई। मामले की सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता के अधिवक्ता शिवानी जालूका ने अदालत को बताया कि क्यू कॉम्प्लेक्स का निर्माण राज्य सरकार द्वारा फंड नहीं दिए जाने के कारण दूसरे फेज के निर्माण कार्य फिलहाल रुका हुआ है। चतरा में मधुमक्खियों के काटने से युवक की मौत। चतरा के दो अलग अलग इलाकों में सोमवार को मधुमक्खियों के दो युवकों पर हमला कर दिया है। इसमें एक की मौत हो गई, जबकि दूसरा का इलाज सिमरिया रेफरल अस्पताल में चल रहा है। पहली घटना कुंदा में हुई है, जबकि दूसरी घटना सिमरिया में। मृत युवक की पहचान कुंदा के इचातू निवासी प्रेमा यादव के रूप में हुई है। परिजनों ने बताया है कि सोमवार सुबह प्रेमा महुआ चुनने गया था। महुआ चुनने के बाद जब वह घर लौट रहा था तभी मधुमक्खियों ने हमला कर दिया। घर पहुंचने के बाद परिजन उसे लेकर सदर अस्पताल पहुंचे, जहां उसकी मौत हो गई। बीजेपी का सचिवालय घेराव में पुलिस लाठीचार्ज। भारतीय जनता पार्टी का सचिवालय घेराव कार्यक्रम समाप्त होने के बाद जिला प्रशासन के अधिकारियों के द्वारा पूरे क्षेत्र का निरीक्षण किया गया। निरीक्षण के दौरान जहां भी कार्यकर्ता जमे थे उन्हें हटाया गया और धुरवा क्षेत्र में लगाए गए सभी बैरिकेडिंग को भी खोला जा रहा है। बता दें, निरीक्षण करने के बाद Ranchi के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने कहा है कि दस लोगों को हिरासत में लिया गया है, जिसमें सांसद और विधायक का नाम भी शामिल है। वहीं घायलों को लेकर Ranchi के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने जानकारी देते हुए बताया है कि जो लोग घायल हुए हैं उन्हें अस्पताल में एडमिट कराया गया। वहीं जिन्हें छिटपुट चोट लगी थी उनके लिए एम्बुलेंस का इंतजाम रखा गया था ताकि प्राथमिक इलाज किया जा सके। Ranchi के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने कहा है कि अब धीरे धीरे सारी बैरिकेडिंग खोल दिए जाएंगे, क्योंकि जो भी कार्यकर्ता थे वापस लौट रहे हैं। वहीं उन्होंने बताया है कि फिलहाल यहां पर पुलिस की तैनाती रहेगी ताकि यदि कोई असामाजिक तत्व फिर से माहौल खराब करना चाहे तो उन पर काबू किया जा सके।
गढ़वा में हाथी के हमले से व्यक्ति की मौत। गढ़वा जिला के रंका थाना क्षेत्र के जंगल में महुआ चुने गए गणेश यादव को हाथी ने कुचल दिया, जिससे पैंसठ साल के व्यक्ति की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। घटना को लेकर गांव वालों ने बताया कि गणेश यादव महुआ चुनने के लिए जंगल में गए हुए थे, तभी तीन हाथियों ने उन्हें अपनी चपेट में ले लिया और उठाकर पटक दिया, जिससे घटनास्थल पर ही उनकी मौत हो गई। गणेश यादव के साथ महुआ चुनने गए विशेश्वर यादव ने पूरी जानकारी गांव के लोगों को दी है, जिसके बाद गांव वालों ने इसकी जानकारी पुलिस व वन विभाग को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं वन विभाग के वन प्रक्षेत्र पदाधिकारी गोपाल चंद्र ने पीड़ित परिवार को दाह संस्कार के लिए दस हजार रुपये दिए। साथ ही मृतक के परिवार को सरकारी प्रावधान के तहत चार लाख रुपए मुआवजे के तौर पर जल्द देने की बात कही। बता दें कि इससे पहले भी गांव के कई लोगों की मौत हाथी की चपेट में आने से हो गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.